हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, मेरे पास बहुत से कमेंट आते हैं कि मैं अपना NPS account क्लोज करना चाहता हूं तो उसे कैसे क्लोज कर सकता हूं। तो आज की वीडियो में हम इसी पे बात करने वाले हैं। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं kunwarjayantsingh आपके अपने चैनल financekeypathshala में आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, मैं इस चैनल पर फाइनेंस से संबंधित डिफरेंट टॉपिक, NPS, OPS और गवर्नमेंट की डिफरेंट स्कीम्स, इनके बारे में बात करता रहता हूं जो आपको फाइनेंशियली फ्री करने में मदद कर सकें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल पर पहली बार आए या एकदम नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पाठशाला। अब हम बात कर लेते हैं कि how to close NPS account. क्या NPS account close करना और एग्जिट फ्रॉम NPS दोनों अलग चीज़ें हैं? दोस्तों, मैंने बहुत सर्च किया लेकिन मुझे दोनों टर्म अलग-अलग मिले नहीं। एग्जिस्ट को ही जहाँ पे भी बताया गया क्लोज बताया गया। अब एग्जिस्ट कैसे करते हैं इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप आई बटन पर क्लिक करके उसे देख सकते हैं। फिर भी मैं यहाँ शॉर्ट में बात कर लेता हूँ। एग्जिस्ट करने के तीन तरीके हैं। प्री मैच्योर एग्जिस्ट, 10 साल आपका अकाउंट हो जाता है उसके बाद एग्जिस्ट कर सकते हैं। दूसरा आपका होता है सुपर एनुएशन, जहाँ पर आप 60 साल अधिवासिता की एज पर रिटायरमेंट के समय आप वहाँ से एग्जिस्ट कर सकते हैं। और जो तीसरा तरीका है जिससे अकाउंट क्लोज होता है उसे कहते हैं सब्सक्राइबर की डेथ। तो यहाँ पर नॉमिनी उससे ऐड हो जाते हैं और अकाउंट क्लोज हो जाता है। तो ये तीन तरीके हैं। हाँ, 15 साल की सर्विस के बाद आप वी आर एस ले सकते हैं, लेकिन वो भी सुपर एनुएशन ही एक तरह से माना जाएगा। तो इन तीन तरीकों से आप एग्जिस्ट कर सकते हैं और जब आप एग्जिस्ट करेंगे तो आपका अकाउंट क्लोज हो जाएगा। और इसे एक तरह से आप समझ सकते हैं कि 60 साल पे आपने सुपर एनुएशन में अपना अकाउंट क्लोज कर दिया, अर्थात आपने एनुइटी परचेज कर ली। फिर आपको बाद में मन करता है कि यार NPS account में मुझे अपने पैसे रखने चाहिए। जब आप फिर चाहेंगे तो आपको एक नया अकाउंट ओपन करना होगा, एज इंडिविजुअल अकाउंट ओपन करेंगे और फिर आप अपना NPS चालू कर सकेंगे। तो वहाँ पर अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय का अकाउंट आपके पास रह नहीं जाता है, वो क्लोज हो जाता है। आपने 10 साल के बाद ले लिया और प्री मेच्योर एग्जिस्ट, तब वहाँ पर 80% पे पर आपको पेंशन लेनी पड़ती है, 20% आपको मिल जाता है लमसम। वो किस स्थिति में? जब आपका 2.5 लाख से ऊपर का कॉर्पस होता है। और सुपर एनुएशन में अगर 5 लाख से ऊपर का कॉर्पस है तब ये शर्तें लागू होती हैं, चालीस परसेंट, साठ परसेंट तक विड्रॉल और 40% मिनिमम पेंशन के लिए।
तो क्लोज होना और प्री मैच्योर एग्जिट दोनों एक ही चीज़ें हैं। आई थिंक दोस्तों कि आपका डाउट यहाँ पर क्लियर हो चुका होगा। फिर भी अगर आपके कोई सवाल रह जाते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। इस वीडियो से संबंधित, इस चैनल से संबंधित अगर आपके कोई सुझाव हो तो उसे भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ उन लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा जिनको इनकी ज़रूरत है। मैं इस चैनल पर ऐसे ही यूज़फुल कंटेंट लाता रहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इन्फॉर्मेशन, नॉलेज और अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।